पानी, सड़क, भष्टचार, महंगाई, काला धन, चाहे वो कस्मीर का मुद्दा हो, एक बात जनता की दरबार में फिर से आने वाला है, क्योंकि भीया, लोकसवा चुनाओ, दुबारा आने वाला है, यहां के राजनेताओं को अच्छी तरहेके से पता है कि किन मुद्दो को भुना के यहां की जनता का विश्वास जीता जाए, पर क्या इस लोकसवा चुनाओं में जनता का क्या मूड है, जानते हैं, जनता से सीधह ही जाके, हमारे साथ देरदून की समय जनता मौजूद है, बिजली कुछ नाली देख लो आप नाली के हालत, जो विदायक जी जीता है यहां से, उन्होंने एक बर भी आके जहाका नहीं, यहां पर क्या हो रहा नहीं हो रहा, बहुत गंदगी कर रखा, बिजली पानी सड़ा कुछ भी काम नहीं हो, हमारे साथ कुछ यूवा भी है, भी है डाई करोड नौकरियों को बादा किया था, अब बोलते हैं कि पकोडे बेच लो, चा कहते हो, अब नौकरी देना तो, अगर कोई एफिशेंट है उसा नौकरी मिलनी चीए, मगर अब वो नौकरी अब क्रियेट करना चाहिए उन लोगो बादा जो पूरा करना चीए, पकोडे बेच लो, पकोडे बेच लो, पकोडे बेचने के लिए उनका मतलब है कुछ काम करो, थोड़ा उस में देखो न, वो कहना जाते हैं कुछ काम करो, अच्छी दिन तो नहीं आप आए, लेकिन ये पकोडे वाली जो बात है, अगर पकोडे ही उवाज लोगो बेचने थे, तो फिर माबाब उनको पढ़ाएंगे कि उतना खर्चा क्यों करेंगे, एक बच्चे की पढ़ाई में कहीं कहीं लाग रुपे लगते हैं, और उसी प पकोड़ी बिच्चे काती पर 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 प्रचा के पहला है, पकोड़ादानी वेशित बिगर पढ़ के लिखती ही बेच सकता है, लेकिन इनके वादे और बाशन बहुत अच्छे लगते हैं, अच्छे लगते हैं, पुछ नहीं है, आपको पता है कि 2014 में जब मोधी गोव किया आए, जीये अश्टी किया से लगते है, इस अच्छे लगते देmostन जी रहे हैं, ओको एकिन पर प्रव लॏपर मोधी सरकार, क्या काला दन आया है, रामनिर का मुद़ा पूरा हुआ है, कसमीर का मुद़ा पूरा है। लोकसब चुनाव आने वाले हैं, आपको पता है दुबारा? जी, 2019 मों लोकसब चुनाव आने वाले हैं पान साल पहले मोधी सरकार अच्छे दिन का वादा करके आई थी, कितने अभी तक अच्छे दिन आए हैं? केवल वादे करे थे, वादे निभाए नहीं हैं जी तो तो कहती है हमारी जनता बड़ी खुश है अच्छे दिन आगे है आज यह तो 2019 बाता आगा जनता खुश है कि नहीं खुश है अच्छा जी तो आपको क्या लगता है इस बार के दुबारा आएंगे क्या कुछ मुद्दो पे इस बार राजनीती होगी इसलिए बार तो मुद्दे पर आम लोगों का आपका क्या कहना है कि क्या राम मंदिर बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए मैरा सवाल है आप नूर्म bureaucracy देशाए मुद्धाराच है, बरॉप ये और समीधार के टूरॉ कुरेती हमें äपकुरी दोपर करें दोचानल करें आनला हैդ लेकिन राम मंदीर तो अभी तक बना नहीं है लोग सब चुनाव आगे हैं दोबारा आगे अब इन पर दवाव तो डाला जा रहा है कि हमाले या माले कोड से करो नहीं दुमाले ना उसे सम्मेदान में लाके करो लेकिन जो गवर्मेंट आई थी अपनी में घोशना पत्र जाप जानते हो जब लोग सब हमें आती है तो गोशना पत्र में वादे करके आती है 42 वादे बीजेपी सरकार ने किये थे उन में से एक वादा राम मंदीर का भी था वो अभी पूरा नहीं कर पाया नोॉना है तो कुल मिला के अच्छे दिन आया हैं कि नहीं आया है अच्छे दिन कुल मिला करके तो बराबरी बराबरी चला ना आए भी है नहीं भी आये हैं 50-50 मैच हो रहा है आज कल तो पर 2020 का जमाना है कुछ महले सही है कुछ महले मुद्दो को लेके बीजेपी गवर्मेंट ने अब तक काम किया है अब वहीं चला जीएस्टी बगरा और चला यहीं चला और क्या चला आपको पता है जीएस्टी होता गया है अपर परदान मंत्री जो बनता है वो सांसत के द्वारा ही बनता है आपको पता है हमारा सांसत को नहीं है अब पता नहीं है ना कभी आते नहीं है अच्छे दिनों की तलास्व हम आये हैं बड़ी बड़ी वादे होती है टीवी डिवेट में बाफने वाजी में धरातल में क्या कुछ दिखता है आपको आप आम जनता है विकास होई हुआ है रोड बन भी बिना बिना बिजेपी समर्थन का बताई आप आपने अ किए आप अब नहीं बनी है आप खुट देख लिजीए करणा देख लिजे चारों तरफ देख लिजे पुलिया भी नहीं बनी विए रोड बनी विए बिल्कुल दिखाई है साथ-छाथ को परमानी होती है आप जरा रोड वो दिखाईए सपाई दिखाईए आप सपाई है यह रोड अभी नई फल्वा है कुछ दिनों में हट जाएगा इलेक्षन की वज़े से रुखा प्रचली जब हट जाएगा सब्सक्राइब आभी नहीं से रोड फ्रसेस्ट जारी धर्म सबाय जारी जारी है जैसे आपने अभी देखा एव धर्मसबा हुई है उसमें भी यही संकल्ब लिया गया है कि जल से जल राममंदिर बनाए जाएगा जल से जल सायद 2022 के उसमें सायद आ जाया राममंदिर के मुद्वड़ आपको क्या कहता है जो चीज महां बनागी और या बनागी महां दो तो अभी तक तो बनाया है निए बनाओंगे जितने भी मुस्लिम संगट है न राम मंदिर बनने नहीं देते हैं आपका कहना का मतलब है बनना चीज बनने चीज बनने चीज बनने चीज ताकि वाद विवाद में जनता को किसी कभी भी नहीं हुआ जैसा आच कर रखा इनोंने हैं अस्पतालों में जहां महासूसरे खून पी में दुनिया भर का पैसा ले ले अभी मैं गई ती लोगा अपना वो करवाने अटारा सो रुपे बताए उनोंने अब दून में अभी दू अटारा सो रुपे बताए दो चिज उसके पीलिया के चैक अप करवाए जो तो वादा क्या हुआ जचा बच्चा की महला क्लिनिक की भी बात करते हैं महला क्लिनिक मना रखा आपके महले में क्या का है यहाँ बिन आ है सापसफाई बसाफ सफफाई तो आप बड़ा था अब बट गया है बातों में हम बातों में लस्ते साफ ऐसाफ सफफाई पिलाल साफाई हैं नहीं है फिलौ है जैसे हफते में वीकली जैसे नहीं है सबसे जादा नशा बंद करवाओ सबसे पहले जवान जवान लड़के सारे बर्बाद हो रहा हैं इन चीजोगों करवाओ यह कि यह चीज़े क्यों नहीं बंद करवा रहा है है सारे बच्चा बच्चा बिगड़ा पड़ा इस विदायक विदायक को बोलते नहीं आप जाके कि भी यह प्रिसानिया तो यह को देखना चाहिए आके जवान जवान बच्चे सारे बरबाद होगा है कोई शराप पी रहा है को बंद करवाओ यह कोई तरीखे हैंगे कि यहां पर जहां तलग देखे महंगाई ने वहत कर रखी है कि जहां देखो जवान जवान लड़कों का सत्या नास हो रहा है का शराप पी पी के जूमते जहांते रहे लड़ते मरते रहे अच्छा इन पान सालों में क्या कुछ आप पान सालों में आपने देखा होगा और यहां पहले लिए बाते ना हुई अच्छा एक सबसे बड़ा जो फैसल लिया था मोधी सरकार कहती है कि हमारा सबसे बड़ा फैसला सबसे अच्छा पैसला था नोट बंदी का आम जनता पे कांधा सत्यानास वा अपनी शहर का नास मार रहा है नोट बंदी करके क्या करा इन्हों ने यह करा देख लो आज क्या सालवर में कितना फरक पड़ा क्या हालत हो गई इस नोट बंदी की वज़े से हैं दुद दुनिया के अच्छा खासे पैसे कुछ लवा के आग लगवादी कंभा अच्छा इन्हें इस बात को आँस बड़े आद्मि . अब यह एक बात तो बता है, बड़े आदमिं तुम हो ? अब यह बनाएерш कजू चोटे आदमियों को मजदूरी कहां से मिलेगी ये एक एकॉनमिक्स का सीधा साधा नियम है जो हमारी एंटीजी ने हमें बखुबी बताया है बड़े आदमी से चोटा आदमी भी चले जब बड़े आदमी ना करने का तो चोटा आदमी का कुपा हो जागा इनके सारे तरीखे गलाते